नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं Sujeet Kumar incredible IAS academy में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का वीडियो जो है एक बहुत बड़ा अपडेट है और इस अपडेट में हम आपको बताएंगे 66 की वैकेंसी कब आ रही है, कितनी पोस्ट आएगी, 64th के मेंस एग्जाम का रिजल्ट कब आएगा और क्या 66 के एग्जाम में SYLLABUS चेंज होगा या ना होगा, इन सारे मुद्दों पे चर्चा करेंगे। बहुत दिनों से कंटिन्यू मैसेजेस आते रह रहे थे यूट्यूब पे, व्हाट्सएप पे, मेल पे कि सर अब बताइए कि वैकेंसी कब आने वाली है, क्योंकि बहुत लोग बहुत तरीके की बात बोलते हैं। कोई ये बता रहा है कि इसकी वैकेंसी जो है वो इलेक्शन के बाद आएगी, कुछ लोग ये बता रहे हैं कि इस साल आएगी ही नहीं। तो देखिए, बात मैं क्लियर आपको बता दूं कि इसकी वैकेंसी आपको अगस्त में आ जाएगी एक, और जिस तरीके से कोरोना का प्रभाव से पूरी दुनिया घिरी हुई है उसमें आपका बिहार भी है, बिहार भी उसकी चपेट में आ चुका है और बुरे तरीके से आ गया। तो ऐसे कंडीशन में थोड़ी सी समस्या जरूर बन रही है, लेकिन ऐसा नहीं है कि इसके एग्जाम नहीं होंगे, इसके वैकेंसी नहीं आएंगे, सारे होंगे, एग्जाम भी होंगे, वैकेंसी भी आएगी और इसमें पोस्ट भी जो है 1000 प्लस पोस्ट रहने वाली है। उसके बाद जितना भी रह जाए, तो इसका मतलब है कि एक आपके पास में बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है। लेकिन कहीं ना कहीं आप ये सोच के कि इसकी एग्जाम होगी ना होगी, कौन सी साल होगी, इसकी वैकेंसी आएगी कि नहीं आएगी, इसकी वजह से क्या है कि आए दिन आपकी पढ़ाई जो है वो कहीं ना कहीं प्रभावित हो रही है। जो इंटरेस्ट पहले बना हुआ था अब धीरे धीरे टूटने के कगार पे चला गया। तो सावधान हो जाइए, कभी भी किसी भी टाइम नोटिफिकेशन आ जाएगा, क्योंकि समय फिक्स है और आपके पास में इसी फिक्स समय में आपको सब कुछ करना है। यानी कि 66 अगर आप नहीं सेलेक्ट हो पाए तो इसका मतलब है कि आप मान के चलिए अब UPSC के पैटर्न पे SYLLABUS चेंज हो जाएगा, तब तो और मुश्किल बढ़ती चली जाएगी। तो बेहतर है किसी भी हालात में, चाहे कुछ भी हो, वैकेंसी जब भी आना हो, एग्जाम जब भी देना हो, आप अपनी पढ़ाई में धार देते रहिए। कहने का सीधा सा ये मतलब है, इस वीडियो को लाने का मतलब है, क्योंकि आप कंटिन्यू हमसे जुड़े हुए हैं, सुनामी अंदर पैदा हो रही है, आप मोटिवेट हो रहे हैं, आप कभी भी नहीं गिर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं लग रहा है कि जिसके लिए हम काम कर रहे हैं अगर उसकी वैकेंसी नहीं आएगी तो फिर काम करने का मतलब क्या है। और बात भी सही है और आप हैं भी सही जगह पे, लेकिन काम करने का सीधा सा ये मतलब है कि आप मान के चलिए और अपने दिमाग में ये फिट कर लीजिए सॉफ्टवेयर में कि इसकी एग्जाम होगी और होना ही है। और ऐसे कंडीशन में आपके पास सिर्फ एक ऑप्शन बचता है कि अगर एग्जाम होगी तो आप अपनी पढ़ाई में सुनामी की तरह धार देना शुरू कर दीजिए। और इसमें 1000 प्लस पोस्ट आ रही है, इसके मतलब है कि इस बार आपके पास में सिलेक्शन होने के चांस में पूरे 100% है। बस अगर सिलेक्शन होने से कोई रोकेगा तो आपके सिवा कोई भी नहीं रोकेगा। इसके ऊपर हम लोग पूरे तरीके से काम कर रहे हैं और जब मौका लगता है तब तब आपको आके मोटिवेट कर रहे हैं, ताकि आपको गिरने देने का कोई सवाल ही नहीं है। इस बार सबसे रिजल्ट जो है अपना इनक्रेडिबल परिवार दे और आप लोग को देना होगा, क्योंकि आप डिजर्व करते हैं रिजल्ट को।
और इसके लिए जिस तरीके से आप मेहनत कर रहे हैं, मेहनत को कंटिन्यू रखिए। सिक्सटी फोर्थ जो है मेंस का एग्जाम, इसका रिजल्ट जो है अगस्त प्रस्तावित किया गया कि अगस्त के फर्स्ट वीक तक में इसका रिजल्ट आ जाएगा। और बात रही SYLLABUS की, तो SYLLABUS के लिए आपको घबराने की किसी भी तरीके का कोई जरूरत नहीं, SYLLABUS कोई बदलाव नहीं हो रहा, जैसे पढ़ रहे हैं वैसे ही आगे पढ़ते रहिए। और किसी भी तरीके से इधर उधर के भ्रम से प्लीज हाथ जोड़ के निवेदन है और प्रार्थना है, मत फंसिए, मत फंसिए। मैं ये वीडियो लाके कुछ ज्यादा नहीं करने की कोशिश करता हूं, बस आप अपनी पढ़ाई में अगर थोड़ी सी किसी भी तरीके के निगेटिव हो चुके हैं, क्योंकि कंटिन्यू जिस तरीके से आप मैसेज मुझे छोड़ रहे हैं, तो मजबूरी हुआ कि इस वीडियो को लाकर आपके सामने रखना पड़ गया, वरना कोई जरूरत नहीं इस वीडियो की, क्योंकि हम लोग कंटिन्यू आपको मोटिवेट कर रहे हैं। और ऐसे कंडीशन में हमने पहले भी बता चुका था कि अगस्त तक इसकी वैकेंसी आएगी, लेकिन एग्जाम कब होगा इसकी अभी तक कोई कंफर्म नहीं किया गया है। तो इसलिए तैयार रहिए, तैयार हो जाइए और अपनी धार को पूरे तरीके से जितनी ईमानदारी से हो सके आप दीजिए और रिजल्ट को किसी भी हालत में अपने घर में बुलवाइए, अपने आयोग के वेबसाइट पे अपना रोल नंबर जरूर डिस्प्ले करवाइए। और ये आपके सिवा कोई नहीं कर सकता। बस जितनी भी समस्या है ना, सिर्फ प्रीलिम्स में है। जिस दिन आपका प्रीलिम्स हो जाएगा ना, यकीन मेरे ऊपर मानिए, उस दिन आपको लगेगा कि हमने आधा जग जीत लिया है। राज्य की प्रतिष्ठित एग्जाम दे रहे हैं, आपके अंदर सबसे बड़ा प्रतिष्ठा है, तभी आप इस एग्जाम में बैठे हुए हैं। तो आप किसी भी हालात में अपने आप को छोटा ना समझिए, अपने आप को डिमोटिवेट ना कीजिए, बस कंटिन्यू आगे बढ़ते रहिए और हम हमेशा आपके साथ में रहेंगे। किसी भी तरीके का जो भी इंफॉर्मेशन हमें अंदर से मिलेगा, हम जस्ट आके आपको बता दिया करेंगे, ताकि आप हमेशा अपडेट रहिए। लेकिन आपसे चाहते जाते हाथ जोड़ के बस इतनी निवेदन है, चाहे कुछ भी हो जाए, भ्रम में मत फैलिए, फंसिए, और अपना जो हंड्रेड परसेंट दे सकते हैं अपने काम में उसको दीजिए। तभी जिस दिन एग्जाम होगा और जिस दिन इसका रिजल्ट आएगा उस दिन आपका रोल नंबर जरूर डिस्प्ले होगा। और अगर आज सो गए तो आपका सारा खेल बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि याद रखिए जिसको सिलेक्शन लेना है वो लॉकडाउन होके कंटिन्यू मेहनत कर रहा है, कंटिन्यू मेहनत कर रहा है। फाइटिंग उससे करनी होगी आपको, फाइटिंग उन स्टूडेंट से करनी होगी जो ऑलरेडी डीएसपी बन चुका, उसे एसडीएम बनना है, वो भी फाइटिंग करने के लिए आपसे तैयार है। फाइटिंग उनसे भी करना है जो सब कुछ घोर के पी गए हैं, एक एक वर्ड को फाइटिंग उनसे भी करना है। और सीट लिमिटेड है और इन सबके गर्दन को काटते हुए आपको उस सीट पे जाकर बैठना होगा। और उसके लिए क्या होना चाहिए, आपके पास में बुद्धि, ज्ञान, विवेक और प्रेजेंट ऑफ माइंड।
कब क्या करना है। जब तक ये नहीं होगा तब तक सिलेक्शन आपसे दूर हो जाएगा। कहने को अगर पूरे तरीके से समअप किया जाए तो घबराने की कोई जरूरत नहीं है, कोई भ्रम में नहीं फैलना है, किसी अदर वीडियो में फंसने की कोई जरूरत नहीं है। कंटिन्यू हम आपके साथ में हैं। आपको सिर्फ और सिर्फ मेहनत खुद के ऊपर करना है, बाकी सब ऊपर वाले के हाथ में छोड़ देना है। दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो हमें जरूर बताइएगा और हो सके तो इस वीडियो को जो है आप शेयर कर दीजिए। थैंक यू, नमस्कार।